दोस्तों आज इस वीडियो में आपको बताएंगे जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि अगर हम Ford WhatsApp यूज करते हैं तो इसमें एक नया वर्जन आता रहता है नया latest वर्जन अपडेट आता रहता है अगर हम अपने Ford WhatsApp को latest वर्जन में अपडेट नहीं करेंगे तो हमारा जो Ford WhatsApp हो और चलता रहे और latest वर्जन में हो जाए तो यहां पर आपको दो तरीके बताएंगे यह दो तरीके आपके हमेशा काम आएगे जब भी आपके WhatsApp में अपडेट आए और इन्हीं दो तरीके से अपने Ford WhatsApp को अपडेट कर सकते हैं यह आप जीवी WhatsApp, AFM WhatsApp, यह WhatsApp अगर आपका फ्रे क्लिक करके सर्च करेंगे बढ़िया टेक यह चैनल आ जाएगा और यह जब चैनल आ जाएगा तो इसे आपको ओपन कर लेना है और इसे आपको जोइन कर लेना है जोइन करने के बाद यहां पर मिल जाता है आपको Ford WhatsApp का latest version 9.71 का जैसा कि आप देख पार होंगे तो इसे यहा से अपडेट कर लिया है लेकिन अगर आपने भी पहले कभी यह से चैनल को जोइन किया होता तो आपको यह मिल जाता तो आप भी यहां से अपडेट कर लेते लेकिन अब आपको इसे जोइन कर लेना है और आपको यहां पर हर हमेशा आपको लेटेट वजन का फाइल मिलता रहेगा तो आप यह तरीका आप अपलाई कलेजे अपने फोन में यह पहला तरीका है अगर आप पर टेलीग्राम चलाते हैं तो उसके बाद अगर आप पर टेलीग्राम नहीं चलाते हैं तो आप क्या करेंगे फिर आपको जाना होगा अपने मुबाइल फोन में जाने के यहाँ पर आपको टाइप करना होगा Ford उसके बाद यहाँ पर लेखेंगे WhatsApp और आप लेखेंगे Update और आप लेखेंगे बढ़िया टेक जो वही चैनल है जो आपको वहाँ पर Telegram पर मिला है वही वेबसाइट आपको यहाँ पर भी मिल जाएगा Google पर Ford, WhatsApp, Update और इसमें जो वर्जन है 9.71 का है और यहाँ से भी बहुत से लोगों ने इसे अपडेट कर लिया है जैसा कि आप देख पर होंगे यहाँ पर लगबग 1200 लोगों ने अपडेट कर लिया है तो आप भी यहाँ से अपडेट कर सकते हैं और हमेशा अपडेट कर सकते हैं तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचाना होगा नीचाने के बाद एक आपको अपडेट लिंक मिलेगा थोड़ा सा नीचाहिए यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा Ford, WhatsApp पर अपडेट लिंक यह है for whatsapp update और जिसका वर्जन है 9.71 का अब आपको इस link पर click कर देना है जैसे आप link पर click करेंगे तो इस तरीके से ये open हो जाएगा यहाँ पर मिलेगा download अब आप इस पर click कर दें जैसे आप इस पर click करते हैं तो आपके समय details आजएगा इस पर click कर दें और यहाँ पर देखेंगे कि आपका ford whatsapp का latest version जो file है वो आपका download होना start हो चुका है तो आप इसे download करने के बाद फिर आप इसे update या install कर ले और आपका ford whatsapp latest वर्जन में update या install हो जाएगा कोई भी आपको परेशानी नहीं मिलेगी क्योंकि मैंने अभी अभी अपना यह gv whatsapp update किया हुआ है तो सोचा मैं आपको भी बता दूँ कि आपकर ford whatsapp को update कैसे किया जाता है तो आपका file download हो जाएगा फिर आप उस पर click करें update करें और आपका update हो जाएगा लेकिन अगर आपको कोई भी problem आती है तो आप हमें इंस्टाग्राम पर screen source send कर सकते हैं ताकि हम अंगला वीडियो आपकी problem को लेकर चैनल और website कौन सा है तो वीडियो आपको पसंद आया होगा तो आप इसे like जरूर कर दें और ये वीडियो उन दोस्तों के साथ share कर दें जिन लोगों को नहीं पता है कि आकरकार इसे update कैसे किया जाता है वीडियो पूरा देखने के लिए आपका पहुत पहुत धनवाद